सीधी खड़ी बड़ी चटानों के बीच से निकलते हुए हम जा रहे हैं एक ऐसी गुफा में जिसमें कभी भगवान शिव रहा करते थे उत्राखंड के रुद्रप्रयाक शहर से तीन किलोमीटर दूर इस जगापर कोटेश्वर मंदिर है अलग अलग किस्म की वनस्पतियों के बीच यहां बहती है अलग नंदा नदी मंदिर और गुफा की ओर जाने वाला रास्ता कंक्रीट से तैयार किया गया है ताकि भक्तों को आने जाने में कोई तकलीफ ना हो यात्री मार्क से आगे बढ़ते हुए हमें रास्ते में दिखा कोटेश्वर मंदिर कहते हैं इस मंदिर का निर्मार चौधवी श्रदाब्दी में किया गया था चारधाम की आत्रा पर निकले ज्यादा तर श्रद अलू इस मंदिर को देखते हुए ही आगे बढ़ते के आत्राधए इस मंदिर अगे दोग्वर मंदिर को देखते हैं इस मंदिर के में दोग्यादे आगे प्यादी श्रदाब्दी श्रदाध प्यादे ज्यादे गुफा के बाहर कलकल बहती अलगनन्दा का नजारा भक्तों और घूमने आए लोगों को लुभाता है अपने इस सफर में हम अप पहुँच गए हैं उस गुफा में जहां कभी स्वयम भूले नात रहा करते थे कहा जाता है कि भस्मा सुर्ष से बचने के लिए भगवान शिव यहीं छिपे थे गुफा के अंदर प्राकृतिक रूप से बनी मूर्तियां और शिवलिंग स्थापित हैं तो आपका बार रहे हैं पोटेश्पर महादेव की दर्शन करने आओ पहार